सो हे एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ Hibiscus flower drawing. तो सभी यूट्यूब पे जिसको भी देखो वो यही फ्लावर बना रहा था, तो सोचा क्यों ना आज हम भी यही फ्लावर बना लें। तो इसके लिए मैंने लिया है परकार और पेंसिल, और ये मैंने इसलिए लिया है ताकि जो हमारा फ्लावर है वो एक प्रॉपर शेप में बने। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक सर्कल लगा लिया है और इसी के अंदर मैं फ्लावर को ड्रॉ करने वाली हूँ। वैसे आप भी साथ साथ drawing किया कीजिए, काफ़ी मज़ा आता है drawing करने में। तो जल्दी से आप भी अपना पेपर और पेंसिल उठा लीजिए और मेरे साथ साथ फ्लावर बनाना शुरू कर दीजिए। और कुछ इस तरह से मैं जो ये सर्कल है इसके अंदर आ, सेम पैटर्न बनाऊंगी। कुछ इस तरह से ये हमारा जो फ्लावर है वो बनता जाएगा। ये फ्लावर बनाने का बहुत ही आसान तरीका है, आप भी इस तरीके को फॉलो करते हुए काफ़ी अच्छा फ्लावर बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो Hibiscus flower के अंदर जो छोटे-छोटे दो टहनियाँ होती हैं, टहनियाँ बोलते हैं क्या बोलते हैं मेरे को नहीं पता इसको, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना कि इसे क्या बोलते हैं। तो ये मैंने इसको ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसको रबड़ से मिटा लूँगी जो सर्कल बनाया था, और उसके बाद हम इसके नीचे इसके जो डंडी है वो ड्रॉ करेंगे और इसके बाद हम बनाएंगे फ्लावर के लीफ। तो जो Hibiscus flower होता है इसके लीफ कुछ इस तरह से ही कटिंग वाले होते हैं, और drawing करते टाइम ज़्यादा जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं होती है। ये काम हमें बड़े ही आराम से और सफाई के साथ करना पड़ता है। तो इस तरह से हम इसके जो पत्ते हैं उसके अंदर फिनिशिंग देंगे और हमारा जो फ्लावर हमने बनाया था उसका जो सेंटर पॉइंट था वहाँ से भी हम थोड़ी सी फ्लावर में फिनिशिंग करेंगे, क्योंकि बिना फिनिशिंग के कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती है। तो कुछ इस तरह से जो हमारा फ्लावर है वो बनके रेडी हो गया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हाँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।